समूरो ही तसव्वुर आहे, समूरा ख़्वाब ही आहिनि। हयातीअ जे किताबनि जा अधूरा बाब ही आहिनि। रुॻो आहे रश रोडनि ते, दिलनि में घिटियुनि में बेदिली आहे। करियाँ थो प्यार तन्हा माँ, मोहबत हेकिली आहे। इसकी एक अगर हम उर्दू में जस्ट ट्राई टू एक्सप्लेन कि ये सब तसव्वुर ही तो है।
याद ही तो है।
हाँ, तसव्वुर है और सारे ये ख्वाब ही तो हैं। ये ज़िंदगी, उम्र, हयाती की किताबों के सब अधूरे बाब ही तो हैं, चैप्टर अधूरे ही तो हैं, कहाँ मुकम्मल है।
वाह।
सिर्फ रोडों पे रश हो गई है, गलियों में तो बेदिली है। और प्यार तो मैं तन्हा कर रहा हूँ, मोहब्बत अकेली है।
आए हाय।
असीं बसि रहियासीं, असीं बसि रहियासीं, अधूरा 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 अधूरा।
एक चीज़ बड़ी दिलचस्प मैंने आपकी जो है ना वो प्रोफाइल पे भी देखी और अक्सर आपकी गुफ्तगू में भी मैंने ये सुना कि I am uneducated. <laughs> तो वो वो ये अनएजुकेटेड की क्या पर्सपेक्टिव है?
हाँ। ये मेरे ख्याल में मैंने तब लिखा था जब एक तो मेरे आर्ग्यूमेंट्स बहस हुआ करते थे और अक्सर मैं हार ही जाता था, आज भी ऐसे ही होता है। और मैं किसी को समझाना होता तो समझा नहीं पाता हूँ। और मैंने देखा है कि जिनके पास लफ्ज़ों की ट्रिक्स हैं और वो they make their point and I can not. It is less to do with uneducated. But ये मैंने इसीलिए कहा कि जब भी मैंने ट्राई किया है कुछ इस समाज समाज के अंदर, इस पढ़े लिखे समाज के अंदर, whenever I bring my point of view तो मुझे लगता है कि it doesn't go. तो then I feel like with this social education जो कि किताबी है और लफाजी है उसमें
You are an you are an educated.
I like to be uneducated. <laughs> I am uneducated in that.
आपने मास्टर्स किया मार्केटिंग में मेरा ख्याल है।
हाँ, एम बी ए किया मैंने, लिटरेचर भी पढ़ा और बिजनेस भी पढ़ा।
तो बिजनेस मार्केटिंग से ये जो आर्टिस्ट सैफ और ये जो सैफ की ये सोल और ये आर्ट जो हम आज एक्सपीरियंस कर रहे हैं, ये किस तरह हुआ, ये क्या ट्रांजिशन थी?
अम, मैं ऐसे समझता हूँ कि अपने अपने मुतालिक अवेयर होना या कॉन्शियस माइंड रखना, ये कभी ना कभी हमें एहसास होता है, पर उसका बीज होता है आपके अंदर, फिर वो आपको अपने पास से मिले, सराउंडिंग से मिले, कहीं ना कहीं आपको कोई ना कोई बात उस अवेयरनेस के बटन को दबा के जाती है। और अभी शायद कुछ सालों के बाद और अंदाज़ा हो what exactly I mean. पर इसकी जो मेरे अंदर इसकी फ्रेश फ्रेश मेमोरी ये है कि आ, मुझे अपनी लैंग्वेज के साथ, सिंधी ज़बान के साथ बहुत प्यार है। और इसका ये मतलब नहीं है कि मैं इस ज़बान का माहिर हूँ, माहिर भी नहीं हूँ, बट मुझे अपनी ज़बान और मुझे अपनी धरती से प्यार है। और उसी तरह से दूसरी धरतियों के लिए और दूसरी ज़बानों के लिए भी रिस्पेक्ट है, प्यार है उसके लिए भी, पर अपनी से मुझे बड़ी एक अटैचमेंट है इमोशनल। जब हम यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे तो ये एहसास था कि हमारी जो ज़बान है, इतनी पुरानी ज़बान है, उसको इस पाकिस्तानी माशरे के अंदर, जो कि अभी एक बड़ा नया आ, हमारे जो यहाँ के इंडिजीनियस लोग हैं, पुरानी ज़बानें हैं, कल्चर, उसके आगे बड़ा बेबी है अभी है, अभी इसको बड़ा होना है, पर एक बेबी इंचार्ज बना दिया गया है इतने पुरानी तहज़ीबों के ऊपर। तो उस इंचार्ज को पता ही नहीं है कि जो इन सब का गार्डियन बन के आया है उसको पता ही नहीं है। तो मैंने ये रियलाइज़ किया कि जो हमारी लैंग्वेज है, जो हमारी स्टोरीज़ हैं, जो हमारी शायरियाँ हैं, हमारे गीत हैं, वो बड़े लिबरल हैं और बड़े कलरफुल हैं। और वो जिस क्राइसिस से ये मुल्क लड़ रहा है उसमें मुलायत है, दहशतगर्दी है, रेसिज्म है, ये हम माजी में काफ़ी पहले तय करके आए थे और फिर फंस गए हम। क्योंकि जब आप तारीख़ अपनी अपनी पोइट्री, अपनी शायरी पढ़ते हो तो आपको ये लगता है कि there is so much clarity there. So university के डेज़ में आ, मुझे ये ज़ाहिर एडल्ट हो गए तो उस वक्त मुझे दिल किया कि Music is very powerful medium to express this and and bring this unique poetry, this Sindhi melodies और ये हमारी उस दौर की जनरेशन को जिनको पता नहीं था, अब तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि सारे ही कल्चर्स इस रीजन के रियासत की तरफ से नहीं, रियासत की तरफ से तो कौमी तरानों में, मिली नगमों में, कपड़ों की हद तक नज़र आते हैं, बट ये सब लोग, इनके नौजवान, ये खुद ही अपने आप को you know वो अपनी उस यूनिकनेस को फिल्म्स के थ्रू, म्यूज़िक के थ्रू, बहुत सारे आर्ट के दूस, दूसरे मीडियम के थ्रू लेके आ रहे हैं।
express
And I was also one among them at that time. और फिर मैंने तो अपनी उस मीडियम जो मेरा पहला पर्पस फोकस बड़ा डीप नहीं था, वो यहीं तक था, इतना ही था कि शाह लतीफ़ की वाई चलनी चाहिए पाकिस्तान के नेशनल टेलीविज़न पे, और इतना इतना सही सफ़र था। और then this मुँह में तू मौजूद या शेख अयाज़ की रात आई वही सिंधी में वो चली, और मुझे लगा कि अच्छा है, बस इतना ही तो नहीं था अचीव करना। और फिर अब ये चीज़ मेरे लिए सेकेंडरी है, और फिर क्योंकि म्यूज़िक है, पोइट्री है, वो फिर अपना जादू खुद चलाती। अब अब I feel like a I I do music, the music I do it is more more as I love music purely.
And I feel के उस उस म्यूज़िक के अंदर सोल है, क्योंकि उस मौसीकी में वो वो जो हम कहते हैं ना कि वो रूह की ग़िज़ा है, तो मुझे वो रूह उसमें महसूस होती है। मैं उसको महसूस करता हूँ जब आपकी मौसीकी को जो है मैं सुनता हूँ और जब मैं उसको एक्सपीरियंस करता हूँ, और मेरे जैसे शायद हज़ारों जो साथी हैं, दोस्त हैं, वो उसको जो है वो महसूस करते हैं। लेकिन जब आपने यूनिवर्सिटी की बात की और उस दौर में जब एक मेन स्ट्रीम जो आर्टिस्ट है और एक एक मेन स्ट्रीम जो पूरा जो कल्चर है और उसमें उर्दू है या अंग्रेज़ी भी किसी हद तक आप कह सकते हैं, तो उसको आपने मेन स्ट्रीम को कैसे रेजिस्ट किया और आपने कहा कि नहीं, मैंने जो है वो इस लैंग्वेज को, अपनी ज़ुबान को लेके चलना है। और चूँकि एक बड़ी आ, आपकी ख्वाहिश होती है कि एक बड़े स्केल के ऊपर, एक उस लेवल के ऊपर जो है वो एक एक्नॉलेजमेंट आए, रिकग्निशन आए, तो उसको कैसे रेजिस्ट किया?
सच ये है कि मुझे ये जो मेन स्ट्रीम का जो बुखार है और जो कॉम्प्लेक्स है, ये मुझे बिल्कुल भी नहीं है। और आज भी मुझे लाइक सिर्फ अगर मैं अपने sketches के म्यूज़िक के सफ़र को देखूं तो शायद हमें हम तो रिकग्नाइज़ हुए होंगे कोई दस बारह साल पहले, पर हमारा म्यूज़िक का जो शुरुआत है, जब हमने एक बैंड बनाया है और म्यूज़िक करना स्टार्ट किया है, तो उसको बीस बाईस साल हो गए। It's like बहुत बहुत वक्त हो गया, बट आज भी रिलेवेंस है।
वक्त हो गया।
इस बीस बाईस साल में हम पुराना बैंड ज़रूर हो गए होंगे, पर स्टेज के अंदर, नैरेटिव के अंदर, म्यूज़िक के अंदर रिलेवेंस है। लाइक स्टिल we matter. ऐसा लगता है हर बार स्टेज पे जाके जैसे हम बहुत नए नए, ठीक है। This is this is one magic and power of हमारी धरती का जो म्यूज़िक है, जो शायरी है, जो चीज़ है, एक एक ये है, उसकी एक रिलेवेंस है, क्योंकि वो भी एक बहुत डीप है।
वाह।
ज़ाहिर एक ज़बान का सफ़र है, उसके विजडम का सफ़र है, उसकी शायरी, उसके ख़याल का सफ़र है, वो छोटा तो है नहीं ना, उसने बहुत। दूसरा ये कि अब ये एक बड़ा मज़ेदार चीज़ है कि आ, हमारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी अब ये मेन स्ट्रीम का बुखार कम है। लाइक हम जिस कल्चर के, आज ये वर्ड अगेंस्ट यूज़ करना बड़ा बुरा लगता है, उस वक्त उस यंग एज में ये अगेंस्ट वर्ड ही वो था कि ओके ये थॉट जो कि हमारी म्यूज़िक को, हमारी जो जैसे हम हम चाहते हैं कि हम हम हमारा कल्चर, हमारी ज़बान, हमारा म्यूज़िक, हमारा आर्टिस्ट रिकग्नाइज हो, तो हमने वो पूरा सफ़र क्योंकि उसके अगेंस्ट किया था, लाइक उस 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 पूरी फ्लो के अगेंस्ट जा रहे थे, विंड के अगेंस्ट जा रहे थे। तो आज यूनिवर्सिटीज़ के अंदर विद this consistency मैंने एक चीज़ का फ़र्क देखा है कि वो मेन स्ट्रीम का बुखार टूटा है और आज उस स्टेज पे हम और और, और बहुत सारे आर्टिस्ट इस रीजन के परफॉर्म कर रहे होते हैं, जो कि मुझे अच्छा लगता है। इसका कतई ये मतलब नहीं है कि और कोई आर्टिस्ट परफॉर्म ना करे, आर्टिस्ट पंजाब का भी करे, उर्दू भी करे, पश्तो भी करे, और करते हैं। हमारी Lahooti के स्टेज पर सारे आर्टिस्ट होते हैं। साथ साथ ये एहसास भी हुआ कि नहीं, आपके अपने जो देश के आर्टिस्ट हैं उनको भी you know एक स्पेस मिलना चाहिए, लेनी चाहिए।
ओनरशिप लेनी चाहिए।
और ये हुआ है कि हमारे Sindh के अंदर हमारा अपना मेन स्ट्रीम है अब, जो कि किसी और मेन स्ट्रीम ज़बान का मोहताज नहीं है। हम बड़े बड़े कॉन्सर्ट्स करते हैं and this is a very good thing. Pakistan के और कल्चर्स को और ज़बानों को Sindh से ये सीखना चाहिए कि हम अपने आ, हमेशा ही हमने अपने आर्टिस्ट से प्यार किया, पर जब जब you know एक विथ प्लानिंग और with to challenge this indigenous narrative और जब एक आर्टिस्ट तो मासूम होता है किसी भी रीजन का, पर जब उसको भी एज अ टूल ढाल के तौर पे इम्पोज किया जाता है तो हमारे इस खित्ते के अंदर फिर हमारी जो एक ऐसी फोर्सेस हैं जो प्रोटेक्ट करना चाहती हैं हमारे इस रवादारी को, हमारे इस कल्चर को, चीज़ों को, हमारी म्यूज़िक को, वो भी एक्टिव हो जाती हैं। यहाँ का पॉलिटिकल विजडम भी एक्टिव हो जाता है, यहाँ का फोक विजडम भी एक्टिव हो जाता है, सब लोग आ जाते हैं और it remains, it thrives rather, evolves.
हाँ, एक कुव्वत बन जाते हैं और वो फिर वो Resistance आती है उसके अंदर।
हाँ, इसका मतलब रास्ता रोक नहीं करना होता किसी और पॉलिटिक्स का, आर्ट का या मज़हब का नहीं, पर the way we see it, हम उसको भी फेड आउट नहीं होने देते। ये हमारी एक है इस खित्ते की।
नहीं, और ये I think कि बड़ी अच्छी बात है और मैं ख़ुद इसको काफ़ी ज़्यादा महसूस करता हूँ। और वही आप वाली बात है, मेरी भी ये ख्वाहिश है कि जो आ, बाकी सूबे हैं या बाकी ज़ुबानें हैं आ, या जो बाकी आ, जो जो लोग हैं वो भी इससे सीखें। जिस तरह Sindh ने इसकी ओनरशिप ली और अपने कल्चर की, अपने आर्टिस्ट की जो ओनरशिप ली है वो बहुत कम आ, बाकी जगह पे देखने को या एक्सपीरियंस करने को जो है वो मिलती है। तो Lahooti का सफ़र कैसे जो है वो शुरू हुआ? पहले तो sketches बना, एल्बम्स आई, सोलो ट्रैक्स आए, फिर Lahooti की जर्नी किस तरह से आ, वो उसका आगाज़ कैसे हुआ?
Lahooti का भी ऐसा ही है कि अपने आर्टिस्ट को, जो हमारे रीजन का आर्टिस्ट है, ख़ास करके जो Sindh का आर्टिस्ट है, उसको स्टेज देना। हमारी एक ऑडियंस थी, दो हज़ार तेरह में Lahooti लाइव सेशन से हमने स्टार्ट किया था और हमारी एक ऑडियंस थी जो कि sketches की ऑडियंस बनना स्टार्ट हुई थी। तो उस ऑडियंस को फिर वो सुनवाना जो जो कि हम सुना करते थे, जिससे हम इंस्पायर थे। अब ऑडियंस भी वो उसको सुनती होगी उस रंग को, पर ऐसे नहीं हुआ करता था जैसे you know intimate gigs हो रहे, सामने आर्टिस्ट बैठा हुआ है, पचास साठ सौ लोग उसको सुन रहे हो और उसको अप्रिशिएट कर रहे हो। क्योंकि हम जब गांव में सफ़र करते थे तो ये बड़ा, जिस तरह से हमने फेस किया इस इंडस्ट्री के रुथलेस एटीट्यूड को, हमारे गांव के आर्टिस्ट के अंदर तो ये ज़्यादा था, क्योंकि वो गांव के हद तक या मेलों के हद तक तो करते थे, पर हर आर्टिस्ट चाहता है कि हम जिस भी फ्रेम सोशल स्ट्रक्चर में रहते हैं वहाँ पे हमारी रिकग्निशन हो। तो हमारे इस खित्ते के आर्टिस्ट के अंदर ये कॉम्प्लेक्स थी, उनके पास ये था कि उनको अप्रिशिएट नहीं किया जाता, बल्कि उनको तो डिग्रेड किया जाता है।
अनफॉर्चुनेटली।
हाँ, उनको बस यूज़ किया जाता है मिली नगमों में, कौमी तरानों में, टीवी मॉर्निंग शोज़ के प्रोग्राम्स। बट वो गाते क्या हैं उसमें इंटरेस्ट है नहीं, वो पहनते क्या हैं इसमें इंटरेस्ट है। This this is how. तो उस टाइम पे like I what I feel कि एनीथिंग जिससे मैं टच हूँ, कोई भी कॉज हो, उस पर मैं अपनी ज़ात को और अपनी फाइनेंस से लेके अपनी हर चीज़ को पहले ख़ुद इन्वेस्ट करता हूँ। Like this is how Lahooti is and this is Lahooti was and has been always. जब तक मैं अपने आप को उसमें इन्वेस्ट नहीं करूँगा, मुझे लगता है it's not genuine. I don't wait कि somebody else comes and you know be. When I decided this is my, ये मेरा सफ़र है, ये मुझे करना है। तो Lahooti का सफ़र ये सारे अपने आर्टिस्टों के साथ, शायरों के साथ उठ बैठ के ही था कि okay what we can do, हम क्या कर सकते हैं, sketches क्या कर सकता है, Saif Samejo क्या कर सकता है, you know एक आता है थॉट ऑफ। तो instead of crying to this mainstream media which I don't believe, like मैं इसको मेन स्ट्रीम इसीलिए कह रहा हूँ, मुझे लगता है to laugh at them I call them mainstream. मेरे लिए ये मेन स्ट्रीम वो नहीं है जैसे तसव्वुर होती है, शैलो है। सो we decided कि हम एक स्टेज क्रिएट करें अपनी ही टेरेस पे और उस पर हम इन आर्टिस्टों के साथ शामें सेलिब्रेट करें। एक तो आज की नौजवान पीढ़ी जो कि हमें सुन रही है वो इनको सुने। अब सिर्फ ये इतनी नौजवान पीढ़ी नहीं है जो हमें सुन रही है, Sindh बहुत बड़ा है, पर जितने हमें सुनते हैं वो सुने। और दूसरा ये कि उस आर्टिस्ट के साथ जब शाम सेलिब्रेट होगी, उसके साथ बातचीत होगी, ये नौजवान उससे सवाल करेंगे, ये जवाब देंगे, सेंस ऑफ रिस्पेक्ट होगी। उसमें बहुत सारी कहानियाँ हमें मिली। माई ढाई वहाँ से आई, उसकी कहानी मिली कि कितने सालों से she wanted to sing. फ़कीर ज़ुल्फ़िकार जो गांव में बोरिंडे पैक करके बैठा हुआ था, बंद करके बैठा था, the moment we listen ये क्यों बंद है, the same thing, no respect, nothing. तो ये स्टोरीज़ हैं। या भगत भूरा है, शमू बाई है, और बहुत सारे हैं, बहुत सारे फनकार हैं।
वाह,
लाइक गिनने बैठे तो हंड्रेड्स एंड हंड्रेड्स हैं।
बेशुमार।
तो इन सब के साथ मिलने के मौके, इनकी कहानियाँ सुनने के मौके, और फिर उस Jamshoro की टेरेस पे या छत पे उनके साथ you know वो म्यूज़िक की शामें होना, एक तो अपना अपनी रूट्स के साथ और ज़्यादा
कनेक्ट
कनेक्ट से मैं कहूँगा कि कनेक्ट तो थे, मैं समझ रहा हूँ कि और पुख्ता और मजबूत हो जाना। You know वो जब तूफ़ान चलते हैं ना तो दरख्त जो होते हैं वो और तेज़ पकड़ते हैं रूट्स को, वो जितने वो नीचे गहरे होते हैं उतने ऊपर जा सकते हैं। अगर नीचे गहरे नहीं होंगे वो गिर जाता है, You know.
तो वो गिर जाता।
तो वो अपनी ही गहराई को बढ़ाना, to correct yourself to a lot of things like when you and I were talking about these tribes, communities, we also say that कि हाँ ये हमें कभी कभी दूर से लग रहा होता है कि शायद अब विजडम गांव में होगा या दरिया के किनारे होगा या पहाड़ पे होगा, ज़रूरी तो नहीं है, क्योंकि वहाँ से भी तो लोग सफ़र करके इधर आए होंगे ना जहाँ हम बैठे हैं,
और उनके साथ विजडम ट्रैवल किया हो,
ट्रैवल किया होगा। सो I think कभी कभी uh, हम समझ लेते हैं कि what we know is good. Like जैसे हमने sketches बनाया तो लग रहा था कि हाँ इतनी मोटिवेशन काफ़ी है, इतनी तो नहीं है। जिस लैंग्वेज जिन आर्टिस्टों जिन पोइट से हम इंस्पायर्ड हैं, जब उनसे मिले तो हमें लगा ना कि हाँ हम भी शैलो थे, अभी कुछ और है। और फिर आप एक से दूसरे, दूसरे से तीसरे गांव आर्टिस्ट लोगों से मिलते हो, आपका अपना कैनवस भी बढ़ता जाता है।
वसी होता है, आप आपके अपने तख़य्युल को भी वसअत मिलती है।
यस, तो उसी सेशन से Lahooti melo स्टार्ट हो गया, क्योंकि वो स्टेज छोटी पड़ गई, वो जो टेरेस या छत थी वो छोटी लगने लगी, ऑडियंस बढ़ता था। जब जिस हफ्ते वो शाम होती थी हम अनाउंस करते थे तो बहुत सारे यूनिवर्सिटी के शागिर्द, प्रोफेसर्स या राइटर्स शायर आ जाते थे। तो हम कैसे अकोमोडेट करें, या आर्टिस्ट आते थे। अब सिर्फ Sindh नहीं, Sindh से बाहर भी पंजाब का आर्टिस्ट भी आना चाहता था, बलूचिस्तान का आर्टिस्ट भी आना चाहता था। वो एक सोशल मीडिया पे एक बन गई Lahooti की वाइब। तो फिर अच्छा बाहर से भी, बाहर से भी आर्टिस्ट सुनने लगे ये फोक रंग, ये दरगाह का रंग या गांव का रंग। तो वो आर्टिस्ट भी चाहते थे कि इन इन आर्टिस्टों से मिलें, और हमारी पाकिस्तान के डिफरेंट डिफरेंट आर्टिस्ट भी चाहते थे कि ये एक संगत हो, Lahooti के साथ भी हो, इन आर्टिस्टों के साथ भी हो। तो फिर हमने उस सेशंस को लेके चले गए इस बड़े स्टेज पे, Lahooti melo के स्टेज पे।
और मैंने देखा कि इवन जो फॉरेन आर्टिस्ट थे या वो जो बैंड्स आए और उन्होंने जब परफॉर्म किया तो उनको भी उतनी ही ज़्यादा अप्रिसिएशन मिली, उनको भी वही रिस्पॉन्स जो है वो उसी तरह से जो है वो मिला। सो जो कि आप देखते हैं कि जनरली कि एक स्पेसिफिक जगह पे अगर इवेंट हो रहा है तो शायद उस तरह का रिस्पॉन्स मिलेगा, ऑडियंस किस तरह से रिएक्ट करेगी, लेकिन वो उतनी ही ज़्यादा जो है वो ऑडियंस मोटिवेटेड थी। अच्छा चलें, ऑडियंस सुनने वाला, देखने वाला, उसकी अपनी मोटिवेशन है, उसको एक अच्छा आर्ट चाहिए, उसको एक अच्छी शायरी चाहिए, एक उसको एक अच्छी एक एक तख्लीक का रंग चाहिए। आपकी क्या मोटिवेशन है ये सब कुछ करने की और उस मोटिवेशन में जो इज़ाफ़ा होता जा रहा है?
मिसाल के तौर पे ज़ाहिर है हम बात क्योंकि म्यूज़िक और शायरी की कर रहे हैं और समाज की भी कर रहे हैं, तो मुझे लगता है कि ये आपको जो मेरा सफ़र है, जो मैं मैं कभी कभी ज़ाहिर ज़्यादा तो नहीं कर सकता ख़ुद को भी महसूस, जितना मैं समझ पाता हूँ ख़ुद को, कभी कभी नहीं भी समझ पाता हूँ। मुझे लगता है कि the deeper I गो, मुझे ये चीज़ें ज़्यादा एनवायरमेंटल फ्रेंडली बन, फ्रेंडली बनाती हैं, मुझे ये पहाड़ों का दोस्त बनाती हैं, या हमारे बैकग्राउंड में जो बग्स की आवाज़ हैं, पता नहीं है ये कहाँ है, you know, पर मुझे इसके साथ एक यारी बनती है, एक दोस्ती बनती है, दरख्तों के साथ दोस्ती बनती है, दरियाओं के साथ दोस्ती होती है। उसके साथ बैठ के ऐसे लग रहा होता है कि लाइक एक जान पहचान है, एक रिश्ता है, लाइक जो हमने इमेजिन किया है अपने दिल में, कहानियाँ सुन के, गाने सुन के, शायरियाँ सुन के, या पहाड़ों के साथ एक लाइक पहले भी जाया करते थे, सुकून कहीं ना कहीं मिलता होगा, रिश्ता जुड़ता होगा, पर अब ये ज़्यादा विजिबल नज़र आता है मुझे। You know I feel कि अब जब कभी हमें लगता है कि uh, कहीं समंदर पल्यूट होते हैं तो दिल करता है कि you know जितना हम महसूस करते हैं वो अवेयरनेस शेयर करें, we speak about it, not only with public but through festival हम इसको हाईलाइट भी करें, और जहाँ जहाँ डायरेक्टली कनेक्टेड हैं पॉलिसी मेकर्स के साथ, पॉलिटिशियंस के साथ, उनसे बात भी करें, उनको भी सेंसिटाइज करें इस चीज़ पे as much as we could play this part. तो मुझे लगता है ये चीज़ें आपको हसास करती हैं, सेंसिटिव करती हैं, एटलीस्ट मेरा सफ़र with this music, poetry, art, क्योंकि इससे बाहर मुझे अपना वजूद नज़र नहीं आता है। और जब तक ज़ाहिर है हमने कहानियाँ सुनी हैं तो लोग तो अपना वजूद भी खो देते हैं, बट I don't know वो कैसे हो जाता है, चीज़ें हो जाती हैं ज़िंदगी में, बट टिल मैं अपने वजूद को महसूस कर सकता हूँ, या जब तक मैं अपना नाम भी अपने साथ कैरी कर रहा हूँ सैफ, तब तक मुझे ऐसा लगता है कि I am sensitize to environment, to climate, to mountains, to rivers, to nature, to trees. तो मुझे इस तरफ ये चीज़ें लेके जाती हैं म्यूज़िक, हमारी पोइट्री पर। साथ साथ जब कहीं इन चीज़ों के साथ जुल्म हो रहा होता है तो ऐसा लग रहा होता है कि ये हमारे साथ ही हो रहा है। So what we do in this, you stand for it, you know, you you take a stand as much as you can.
आप आवाज़ उठाते हैं।
आवाज़ उठाते हैं, आप बोलते हैं, क्योंकि जब आप कह रहे हैं कि मेरा किसी के साथ एक रिश्ता है, रिश्ता तो तब बनता है जब आपके you know आप एक दूसरे की लफ्ज़ ना सुने, उससे बियॉन्ड आप महसूस कर पाए उसको।
तो अगर किसी से रिश्ता बना है तो फिर आप उसकी आवाज़ बनते हैं, क्योंकि आप महसूस कर रहे होते हैं ना, ये दरख्त बोल तो नहीं रहा, कटना कटना तो नहीं चाहिए, ये पहाड़ बोल नहीं रहे पर ये माइन होके डिस्ट्रॉय तो नहीं होने चाहिए। इसके लिए you have to you know stand up. And ये तब होगा जब आप हसास होंगे, जब आप सेंसिटिव होंगे। अगर आप नहीं होंगे तो ये मुमकिन नहीं है। तो इस सफ़र में आदमी हार्ड भी होता है, हार्श भी होता है। जैसे मैंने शुरू में वर्ड ही यूज़ किया अगेंस्ट, आज मैं अगेंस्ट नहीं हूँ। आज मैं उस मेन स्ट्रीम के एग्जिस्टेंस को एक जोक समझता हूँ, जिस तरह से वो मेन स्ट्रीम बना है पाकिस्तानी मीडिया या पाकिस्तानी मेन स्ट्रीम मुआशरा, बट मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके होने ना होने से,
फ़र्क नहीं पड़ता।
फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये सफ़र उस तरफ लेके जाता है। अगर वो कुछ बेहतर करेंगे गुड, और अगर वो समझ रहे हैं वो बेहतर कर रहे हैं तो that is also good, but हमें तो अपना करना है कि हम क्या समझते हैं। So I will rather invest myself, जहाँ जो चीज़ मुझे अच्छी लगेगी, वो नेचर हो, वो एनवायरनमेंट हो, वो म्यूज़िक हो, I will invest myself. I invest myself means my time, my money, everything that I have. I मैं सबसे पहले अपने आप को इन्वेस्ट करता हूँ। जिस कॉज में मैं बिलीव करूँ I will do this, otherwise वो नहीं। और दूसरा एक और चीज़ बड़ी अहम है इसी चीज़ के अंदर, when we say being sensitive, आप भले अपने दोस्तों के साथ हो, फैमिली के साथ हो, मुआशरे के साथ हो, one thing it is very important कि आप हो अकेले। This is very important. आप लोगों के साथ रह के भी अकेले हैं, ये एहसास the deeper you go, at least मुझे होता है। आप जितना उठें बैठें बात करें, पर आप हैं अकेले, ये है, this is very important. कुछ टाइम पहले हमारे पास, कुछ दिन पहले एक मंक आया था, उसने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया। मैंने उससे सवाल किया, आ, बड़ी एक उसका एक डिस्कोर्स था, तो उसने कहा कुछ, उसने बात की, उसने मुझसे पूछा, तो मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि एक्सपीरियंस, क्योंकि मुझे लफ्ज़ अच्छा लगता है एक्सपीरियंस। तो उसने कहा नहीं एक्सपीरियंस नहीं, विटनेस। उसने कहा एक्सपीरियंस और विटनेस में फ़र्क है। बी ए विटनेसर, सबको विटनेस करो, जो हो रहा है उसे विटनेस करो। जैसे पीछे ये बक्स की आवाज़ है, the moment you become a witnesser, You feel more align.
आप उस लम्हे के गवाह हैं।
हाँ, you are witnessing all that. एक साइड ये भी है that I like it.
अच्छा सैफ, एक बड़ा मुश्किल ये फ़ैसला होता है कि कोई पॉलिटिकल स्टांस लेना, एक एक पॉलिटिकल अप्रोच लेके चलना, जिसे आप समझ रहे हैं कि शायद ऐसे नहीं ऐसा होना चाहिए। और मैंने जो जनरली जो देखा आर्टिस्ट को देखा और स्पेसिफ़िकली वो आर्टिस्ट जो कि मेन स्ट्रीम का है तो वो बड़ा अपने आप को न्यूट्रल रखता है। ना सिर्फ हमारी इंडस्ट्री में, अगर हम इंटरनेशनली इंडस्ट्री में देखते हैं तो वो कोई पॉलिटिकल स्टांस नहीं लेते कि हमारी जो है वो फॉलिंग जो है वो ख़राब हो जाएगी या जो ब्रांड्स हैं या जो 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 हमें हमारे कमर्शियल्स हैं वो हमारे से चले जाएंगे। और इस सब के जो है वो होते हुए और इसमें आप जिस तरह से जो है वो स्टैंड लेते हो और जो स्टांस आप लेते हो तो वो किस तरह से लेते हो? आपको ये खौफ नहीं होता कि आ, अगर मैं इस पे जो है वो आवाज़ उठाऊंगा तो इतने लोग मेरे से खफा हो जाएंगे? एज एन आर्टिस्ट तो जनरली I सी के वेरी न्यूट्रल, और जो कि मुझे भी समझ नहीं आता कि आप एक आर्टिस्ट न्यूट्रल हो कैसे सकता
मैं समझता हूँ कि हम जहाँ उठते बैठते हैं जिस माहौल में, उसका रंग चढ़ता है। अगर आप एक शांत माहौल में बैठोगे तो शांति आ जाती है, क्योंकि जब आप फिर एक शांत माहौल में आप अपनी आवाज़ भी आपको अच्छी नहीं लगती, आप कहते हैं नॉइस हो रहा है। सो जहाँ जिस माहौल में, जिस एनवायरनमेंट में आदमी उठता बैठता है वो उसे असर करता है। पहले तो ये है, जिस मेन स्ट्रीम आर्टिस्ट की दुनिया में कहीं भी हम बात कर रहे हैं, वो उनका एक अपना वो है, एक एक खोल है। उन्होंने एक अपनी एक चीज़ क्रिएट की जिसे वो रियलिटी समझते हैं, जो ब्रांड्स ओरिएंटेड है, जो अवार्ड्स एरिया ओरिएंटेड है, फेम ओरिएंटेड है। एक ये है, वो बड़ी फ्रेजाइल है, वो सेंसिटिव नहीं है। सेंसिटिव का मतलब ही मैं समझता हूँ कि फ्लेक्सिबल होना है, स्ट्रॉन्ग। फ्लेक्सिबल मेरे आगे स्ट्रॉन्ग है, हाँ। और फ्रेजाइल एक ग्लास की तरह है, एक बिल्डिंग की तरह है, एक बिस्किट की तरह है, टूट सकता है।
जो टूट सकता है।
तो वो उसको संभाल के चलते हैं, बचा के चलते हैं, टूट ही ना जाए। अब हम जिस एनवायरनमेंट में उठ बैठ रहे हैं वहाँ पे ये फ्रेजाइल ग्लास की तो गुंजाइश ही नहीं है। <laughs> यहाँ पे तो जिस तो रिसीव ग्लास
<laughs>
यहाँ पे तो शीशा तो चलेगा ही नहीं।
हाँ।
तो मुझे लगता है कि ज़ाहिर इन्हीं लोगों के साथ उठ बैठ भी रहे और हम भी कभी उन जैसे, कभी वो हम जैसे, ये ट्रांजिशन होते हैं। बट ये सच है कि मुझे अब इन चीज़ों का खौफ नहीं होता। शायद माजी में हुआ हो, कभी कभी हुआ हो, फिर चला गया हो, क्योंकि ये परमानेंट मेरे अंदर खौफ तो कभी रहा नहीं है कि ये लोग क्या सोचेंगे, ये ब्रांड्स के साथ तो मैं काम किया ही नहीं है। तो मैं इसको लेके बिल्कुल भी वरिड नहीं हूँ, क्योंकि मेरे पास क्लैरिटी है एटलीस्ट अपनी ज़ात को लेके, अपने आप को लेके मुझे क्लैरिटी है। और जो मैं म्यूज़िकली कर रहा हूँ, मैं यही तो करना चाहता था। मैं इसके अलावा उस मेन स्ट्रीम में और क्या कर सकता हूँ? I don't see myself fit there.
Making more money.
हाँ, पैसा आपको कितना चाहिए जीने के लिए?
<laughs>
कितना चाहिए? जितना चाहिए उतना होना चाहिए, उससे ज़्यादा तो मुझे उसकी ख्वाहिश नहीं है। तो मुझे ये इस इंडस्ट्री का, जब मैंने पहले कहा कि मुझे ये जोक लगता है, मुझे याद पड़ता है कि एक ये इस बात निकली है, तो क्योंकि लोग सुनेंगे तो उनके लिए सुना देता हूँ आपको, मेरी ज़ात के लिए मैटर नहीं करता। मुझे याद है कि हम नॉमिनेट हुए एक अवार्ड में, चार कैटेगरीज में, और वो आ, उस it was Lux Style Award. तो उस वक्त कुछ औरतों ने उसके अगेंस्ट आवाज़ उठाई। तो फॉर मी टेस्ट वाज कि I believe in women. अब मैं उस औरत के आवाज़ को से अपना आवाज़ मिलाऊं और उसको दुरुस्त समझूं, या मैं अवार्ड्स के साथ खड़ा हो जाऊं। What do I do? Well, मैंने उसी चारों ही कैटेगरी से लाइक बैक ऑफ किया, जैसे हम सिंपल ज़बान में बायकॉट कहते हैं। वो ज़रूरी नहीं था मैं करूं, ऑब्लिगेशन नहीं थी, बट
हम्म। उस आवाज़ का हिस्सा बनने के लिए।
या because this is what I believe कि मैं अपने आप को ही इन्वेस्ट करूँगा उसके अंदर। सबसे पहले आई I will jump first, मैं खुद आऊँ।
हम्म।
मैंने ये नहीं सोचा कि इससे क्या नेक्स्ट ईयर हमें ये नॉमिनेट करेंगे नहीं करेंगे।
हम्म।
और उस वक्त जिस सर्कल में हम उठ बैठ रहे थे उन लोगों ने इस चीज़ को अप्रिशिएट किया। उसमें म्यूजिशियन भी थे, एक्टर भी थे, डायरेक्टर भी थे, सब। पर फिर मैंने देखा कि नेक्स्ट ईयर उन्हीं दोस्तों में से, उन्हीं लोगों में से बहुत से लोग जब नॉमिनेट हुए तो उन्होंने खुशी खुशी शेयर किया <laughs> किसी भी आर नॉमिनेटेड हमें।
<laughs> हाँ, हाँ।
तो ये मज़ेदार था। आ, ये मुझे और पुख्ता करता है चीज़ें that you are alone.
हाँ, क्योंकि मेरा सवाल भी यही था कि बड़ा मुश्किल है कि आप इन आ, इन सब अचीवमेंट्स को, इन सब अवार्ड्स को, इस सब मेन स्ट्रीम के जो पर्क्स हैं उनको जो है आप कंटिन्यूसली जो है आप रेजिस्ट करते जा रहे हैं और एक अपना एक रास्ता है जिस पे आप चल पड़े हैं और चलते जा रहे हैं और किस खूबसूरती से चलते जा रहे हैं।
ये अवार्ड्स, ये सारी चीज़ें तब आती हैं डिस्कशन में, ये सोसाइटी, ये सब चीज़ें जब हम टेबल पे बैठते हैं, सब it's table talk, when you sit on table you talk. To your routine life याद ही नहीं आती ये चीज़ें। लाइक आपके इस जिस जंगल में आप चल रहे हो या जिस सहरा में आप चल रहे हो वहाँ पे तो ये है ही नहीं, उस विल्डरनेस में तो ये है ही नहीं। तो हमारे उस ख़यालों की विल्डरनेस में, उस ख़यालों के दरियाओं में, उस ख़यालों के सहराओं में, पहाड़ों के दुनिया में ये तो बसते ही नहीं ये चीज़ें। तो how would you, how would they matter?
हाँ, लेकिन मैं एट सम एक्सटेंट मैं देखता हूँ कि आज का आर्टिस्ट जो है उसकी तो मोटिवेशन ही ये होती है कि हम इस अवार्ड को ले लें, हम ग्रैमी तक चले जाएं, हमें आ, ये अचीवमेंट अगर हमारी प्रोफाइल के अंदर आ जाए तो हमारा जो प्रोफाइल, जो आर्टिस्ट का कैरियर है वो उसको एक jump, हाँ प्रोफाइल को एक जंप जंप लग जाएगी।
Profile profile हाँ
तो वो तो आ, वो तो मोटिवेशन ही जो है वो दिखने को यही मोटिवेशन मिलती है।
हाँ, ये है, ऐसे है। और मैं इसको बुरा भी नहीं समझता क्योंकि you know हम सबका कहीं ना कहीं से तो मोटिवेटेड हैं, कहीं ना कहीं से तो ट्रिगर्ड हैं।
हम्म। और एक आर्टिस्ट को अप्रिसिएशन चाहिए भी होती है शायद किसी हद तक।
तो हाँ। हाँ, किसको किस तरह की अप्रिसिएशन चाहिए, सवाल ये, अगर किसी को सोशल वैलिडेशन चाहिए, और मैं ये समझता हूँ कि ये चीज़ें सब ठीक है। ये अवार्ड्स, पहला जो हम बात कर रहे थे वो तो एक कॉन्टेक्स्ट और था, अगर इसको और बड़ा ऊपर से देखें तो that is fine कि कोई ब्रांड्स के साथ, कोई अवार्ड्स के साथ, दैट्स आल्सो फाइन। मुझे पर्सनली इसमें अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो ये होगी, मैं चाहूँगा कि आर्टिस्ट अगर रिकॉग्नाइज हो गया सोसाइटी के अंदर तो अब वो ज़ाहिर सोसाइटी को इन्फ्लुएंस भी कर रहा है। अब ये अवार्ड सब चीज़ें जैसे हम वेस्ट में देखते हैं, जैसे हमने लियोनार्डो को देखा, अब मुझे एक नहीं है पता वो अपनी रियल ज़िंदगी में क्या है, I don't know, ठीक है।
हम्म। क्या है, कैसा है,
पर हम देखते हैं कि जब भी you know environment से रिलेटेड, क्लाइमेट से रिलेटेड जो you know इन इत, इत, इतनी संजीदा मौजू पे, इश्यूज़ पे वो मूवीज़ भी बनाता है, वो टाइम इन्वेस्ट कर रहा होता है, वो यूनाइटेड नेशन में खड़े होकर बात कर रहा होता है, उन वर्ल्ड लीडर्स के साथ बात, बात कर रहा होता है।
क्लाइमेट चेंज, अपना टाइम इन्वेस्ट कर रहा है।
तो अच्छा, वो सिर्फ बात ऐसे नहीं कर रहा होता कि बस वो for the sake of fame आ जाए, क्योंकि मैंने ऐसे आर्टिस्ट भी देखे हैं जिनको कुछ नहीं पता होता।
हम्म।
I am being very straightforward.
हाँ हाँ हाँ।
हो सकता है कल को मैं खुद कहूँ कि यार भाई <laughs>
नहीं नहीं, that's so true कि चूँकि मेरा काम भी यही है और मेरा प्रोफेशन भी फिल्म मेकिंग है, और अक्सर ऐसा होता है कि वो स्क्रिप्ट दे दिया जाता है, चाहे वो सोशल अवेयरनेस के ऊपर है, कोई पब्लिक सर्विस मैसेज है, तो वो एक स्क्रिप्ट आप थमाते हैं, आर्टिस्ट उसको उसी वक्त देखता है और उस स्क्रिप्ट को पढ़ देता है। उसका कोई लिंक नहीं होता कि यार ये इशू कितना डीप रूटेड है, इसका इम्पैक्ट क्या आ रहा है और इसके होने ना होने से माशरे पे क्या फ़र्क पड़ेगा। वो बिल्कुल डिटैच होता है उससे,
हाँ हाँ, ऐसे भी होता है। और अगर कोई अटैच होते भी हैं तो शैलो होते हैं।
वेरी शैलो
हाँ, वो शैलो होते हैं, वो देख रहे होते हैं अच्छा इस वक्त फेमिनिज्म चल रहा है, ओके, इस वक्त क्लाइमेट, ओके ज़बरदस्त, क्लाइमेट जस्टिस क्या है, ओके ज़बरदस्त। तो कहते हैं शायद इससे मैं जब बात करूँगा तो कोई अखबार, कोई मीडिया, कोई ग्रुप, कोई इंटेलेक्ट, कोई उठा लेंगे, कोई राइट, कोई लेफ्ट विंग, वो जो कुछ ऐसा भी शौक होता है।
हेडलाइन,
ये मशहूर होने के बहुत सारे शौक होते हैं। You know, to be known, famous in society, there are so many ways. तो मैंने ऐसे भी आर्टिस्ट देख देखे हैं जो कि नेचर, क्लाइमेट, ऐसे पॉलिटिशियन और एक्टिविस्ट भी देखें जो कि कॉजेज़ को लेके बिल्कुल भी अवेयर नहीं होते, पर ये सुना मोटरसाइकिल लेने का शौक हो जाए, उनको ये शौक हो जाता है। ऐसे मैंने देखे हैं। और फिर मैंने ऐसे भी देखे कि आ, हमारे एन जी ओज़ के वर्ल्ड खुले होते हैं, उनको फंडिंग देने के लिए, ग्रांट देने के लिए आपके ब्रांड्स होते हैं, ब्रांड्स भी कभी-कभी एनवायरनमेंट पे बात कर रहे होते हैं,
हाँ they do,
donate, उनसे डोनर्स होते हैं बड़े-बड़े।
और वही सबसे ज़्यादा डिस्टर्ब भी कर रहे होते हैं एनवायरनमेंट को।
ये ऐसे होता है ना कि हमारे यहाँ पे जो जिसके अंदर में ज़्यादा प्रॉब्लम होती है वो दुआ भी ज़्यादा तेज़ आवाज़ में वही मांग रहा होता है, रो भी ज़्यादा हो रहा होता है। तो लोग कहते हैं यार तो बड़ी पहुंची हुई चीज़ है।
हाँ, और जब हम ब्रांड्स की बात करते हैं तो अक्सर मैं पिछले दिनों कोई आ, कोई रिपोर्ट में देख रहा था कि आ, जो ब्रांड्स एनवायरनमेंट को सबसे ज़्यादा जो है नुकसान पहुंचा रहे हैं, उसको डिस्टर्ब कर रहे हैं, उसको पॉल्यूट कर रहे हैं, वही सबसे मेन डोनर्स हैं इसके ग्रीन एनर्जी के, ग्रीन फंड के।
हाँ।
और जितनी हम जो है ये क्लाइमेट चेंज की जो है वो बात करते हैं, उन कंपेन्स की जो है वो बात करते हैं। और आपकी दूसरी बात से मुझे वो बड़ी इंटरेस्टिंग बात याद आई कि मतलब अवेयर भी नहीं होते, चाहे वो पॉलिटिशियन है, आर्टिस्ट है, लेकिन वो कहते हैं कि भाई ये चल रहा है, अभी ये ट्रेंड है, ट्रेंडिंग में है, तो हमें इसको, इस पे बात करनी है, इसको सेल करना है, इसकी हाईलाइट बननी है। पिछले दिनों एक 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 दोस्त हैं, बड़े मासूम और आ, बड़े ही मैं कहूँगा कि सादा तबीयत के शायद, और उन्होंने मुझे मुझसे पूछा, उनको किसी क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस में बुलाया, उनको बड़ा अच्छा लगा, बड़ा रिस्पॉन्स आया, और उसके बाद हमारी कहीं मुलाकात हुई, वो ट्रैवल कर रहे थे, तो मुझे कहते हैं यार मुझे क्लाइमेट चेंज एक्टिविस्ट बनना है, तो बताओ इसका तरीका क्या है, इसका शॉर्टकट क्या है कि क्लाइमेट चेंज एक्टिविस्ट किस तरह से बना जाता है। मैंने कहा, मैं बिल्कुल लाजवाब हो गया, मैंने कहा कि इसका तो आ, मुझे नहीं पता कि किस तरह बना जा सकता है या क्या हो सकता है। And that was a very serious question कि क्या हो सकता है। और मैंने इवेंचुअली ज़्यादा रेजिस्ट करने पे मैंने उन्हें कहा कि यार मेरा तो ख्याल है कि आप कम्युनिटी से कनेक्ट हो, एनवायरनमेंट से कनेक्ट हो, उसके लिए काम करें, एक स्ट्रगल है, एक लंबा काम है।
हाँ।
तो ये जो हम एक ट्रेंड को फॉलो करने लग जाते हैं, ये क्या है?
तो मैं उस पर कुछ ऐसे पॉलिटिशियंस को, एक्टिविस्ट को जानता हूँ कि जो भी <laughs> बड़ा, मैं क्योंकि जानता हूँ तभी तभी कह रहा हूँ, और उन्होंने भी कुछ ऐसा ही स्टंट किया, और वो भी क्लाइमेट और इन सब चीज़ों के एक्टिविस्ट बन गए या एडवोकेट बन गए, जो कि इन अ वे गुड है। इसमें सिर्फ ख़तरा ये है कि वो अगर डीप नहीं है, अगर वो गहरे नहीं है, अगर वो उस चीज़ के साथ सच्चे नहीं है, तो हमने बहुत बड़े बड़े कॉजेस ऐसे ही गंवाए। दर्द मेरा हो और आप कहें भाई मैं बता रहा हूँ सबको दर्द क्या है तुम्हारा, I am tell, मेरा दर्द मैं बता सकता हूँ, you know, और तब बता सकता हूँ मुझे पता तो कि मेरा दर्द क्या है, या मुझे दर्द है
कि मैं उससे अवेयर तो हूँ ना,
ये है, इस हाथ में है, दिल में है, ख़यालों में है, पेन है, पीड़ा है, तकलीफ़ है, ये सब चीज़ें। तो एक इस चीज़ों को लेके अवेयर होना बहुत ज़रूरी है किसी भी एक्टिविस्ट के लिए। अदरवाइज़ हमने बड़े बड़े कॉजेज़ ऐसे ही गवा दिए हैं शौक में उठा के। और ये जो ख़ास करके पॉलिटिशियंस होते हैं या पॉलिटिकल बैकग्राउंड से होते हैं, वो होशियार बहुत होते हैं, चालाक बहुत होते हैं। वो ये भी मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि जितने मैंने अपने गिर्द देखे हैं वो पिक कर लेते हैं, वो भले उस चीज़ को लेकर सेंसिटिव हो या ना हो, वो पिक कर लेते हैं कि मौजू ये बिकेगा, चलेगी ये चीज़। कुछ ऐसे दोस्तों को भी मैंने देखा है, बड़ा मैं उनके दिमाग को देख के मुझे हैरत होती है कि उनको बात करनी है एनवायरनमेंट पे और उनको दरिया पे बात करनी है, उनको पता ही नहीं है बात करनी क्या है। कुछ देर पहले वो किताब Google, chat GPT whatever वो पढ़ के वो स्टेज पे जाते हैं और ऐसा बोलते हैं, ऐसा बोलते हैं कि जो आपको यार तो बहुत कमाल हो गया, पर दूसरे दिन कोई दूसरा काम।
तो ये भी तो स्किल है,
हाँ, बस मसला यही है, स्किल है।
क्योंकि देखिए पब्लिक स्पीकिंग भी तो एक स्किल है ना, और उसी स्किल को वो यूटिलाइज करते हैं।
हाँ, उनके लिए तालियां बजती हैं जो उनको चाहिए।
हाँ, अच्छा, वो सीख भी जाते हैं,
वो वो खुद वहाँ वो खुद दरिया में जंगल में वक्त नहीं गुजारते, दरिया से नहीं बैठते, वो ऐसे ही बात कर देते हैं किसी जलसे में, किसी होटल में, किसी कॉन्फ्रेंस में, और पर वो अपना फ़न जानते हैं,
वो अपना फ़न जानते हैं और वो सीख भी जाते हैं कि किस बात पे, किस स्टेटमेंट पे ताली आएगी, कौन सी बात जो है वो आ, रात की हेडलाइंस की का हिस्सा बनेगी या अगले दिन के न्यूज़पेपर में जो है वो सुनहरे हरफों में जो है वो आएगी, क्योंकि वो उससे जो है वो सीख भी जाते हैं।
उनको पता होता है।
मुझे इससे याद आ रहा है कि मैं मैंने जब फ़िल्म सीखना शुरू की तो मेरा बड़ा शौक़ था कि मैं सिनेमा बड़ी स्क्रीन के लिए जो है फ़िल्म बनाऊँ। तो मैं लाहौर में गया बाड़ी स्टूडियो में, और उधर जो हमारे जो पुराने जो फ़िल्म मेकर्स थे उनको मैंने असिस्ट करना शुरू किया। और उस वक्त थर्टी फाइव एम एम के ऊपर जो है वो काम होता था, जो एडिटिंग है वो नॉन नॉन लीनियर नहीं लीनियर होती थी, आप कैंची से उसको नेगेटिव को जो है वो काट रहे हो। और जब फिल्मिंग हो रही थी तो उस प्रोसेस में मैंने क्या सीखा कि ये वाला जो है एंगल इस एंगल से आएगा, ये जूम इन इस तरह से होगा, ये स्टेटमेंट या ये जुमला इस तरह से डिलीवर करना और इस पे ताली बजेगी।
पूरा जो स्क्रिप्ट लिखता था, पूरी जो फिल्म बनाई जाती थी, और उनको सलाम है, वो जो उनका तजर्बा था, वो जो हदायतकार थे, वो जो प्रोड्यूसर्स थे, वो जो फिल्म मेकर्स थे, उनका एक्सपीरियंस था।
हाँ। हाँ।
And I was very much impressed by their experience कि उन्होंने सिनेमा हॉल के अंदर जाके उस चीज़ को एक्सपीरियंस किया है कि किस जुमले पे, किस एक्शन पे, किस डिलीवरी पे और आ, किस बात के ऊपर, किस डायलॉग के ऊपर ताली बजेगी।
हाँ।
तो उन्होंने स्क्रिप्ट के अंदर ये नोट किया होता था कि इस जगह ताली आनी है, इस जगह जो है वो सीटी बजेगी और ये जो है इस पे ये रिस्पॉन्स आएगा।
हाँ।
सो ये कुछ हदायतकार का जो है वो स्किल सेट था।
हाँ।
तो इधर ये भी <laughs> स्किल सेट है कि
हाँ, ये ये सही है। इसीलिए यहाँ पे चीज़ें बेहतर नहीं हो रही हैं।
तो उसमें ये नहीं होता था कि उस डायलॉग की आ, या उस स्टेटमेंट की या उस एक्शन की क्वालिटी क्या है,
ताली बजवानी है।
वो ये मैटर नहीं करता था।
हाँ।
तो आपका जो आउटकम थी वो ये था कि ताली बजनी चाहिए, उसका कोई सोशली क्या इम्पैक्ट हो रहा है वो उस पर जो है वो मैटर नहीं करता था। और ये आज भी हो रहा है और ये हम हर जगह देखते हैं।
हमारे यहाँ पे ज़्यादातर जो मिनिस्ट्रीज़ होती हैं वो क्या करती हैं कि पूरा साल होल्ड करती हैं नौकरियाँ उस दिन के लिए जिस दिन ये गवर्नमेंट जाएगी। फिर जब वो सिस्टम जा रहा होता है, इनका टाइम पूरा हो रहा होता है, हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन होते हैं, फिर ये आखिर में वो देना शुरू करते हैं, तालियां बजवाते हैं जाते जाते।
हम्म।
इनको पता होता है, उससे पहले ये क्रिटिसिज्म सुन रहे होते हैं, गालियाँ सुन रहे होते हैं, उसमें बर्दाश्त कर रहे होते हैं। और मैं हैरत में होता हूँ, यार ये तो अभी ये ताली बजवा दें,
<laughs>
और ये बड़ी ताली बजवाते हैं <laughs> आखिर में जाते जाते।
हम्म, हाँ हाँ।
तो they know this very well, सारा साल तकरीरें करना। और फिर ये जो बड़े बड़े इदारे होते हैं ना, डोनर्स इदारे, ये इसी से खुश होते हैं, इनको ये चाहिए काम जो है। जो मैंने एक एक बार एक अपने कुछ दोस्तों के साथ बैठा था, वो पॉलिसी मेकर्स थे, तो उनको मैंने एक एक एग्जाम्पल दी, एक इंडियन पार्लियामेंट के अंदर in front of prime minister and president. अब मुझे वो एग्जैक्ट उस वुमेन का नाम याद नहीं आ रहा, पर आप गूगल कर सकते हैं। उसका बड़ा एक जेन्युइन सा for earth, for environment, for you know एक काम था, जो कि उसने काम एज अ प्रोजेक्ट या कोई स्कीम के लिए नहीं किया था, वो उसकी लाइफ थी, उस औरत की वो ज़िंदगी थी, what she was living. But Indian government ने उसको बुलाया और उसको इंडिया का बहुत बड़ा अवार्ड दिया, जिसमें प्राइम मिनिस्टर भी खड़े थे, प्रेसिडेंट भी खड़े थे और बाकी पार्लियामेंट भी थी। तो मैंने देखा उसके एक्सप्रेशन उस वेमेन के कि उसे ये पता भी नहीं था कि ये क्या हो रहा है। वो वहाँ पे आई, वो खड़ी हुई थी और उसके कपड़े वही थे जो वो पहनती है, बिल्कुल ही आम से, सादा से और पुराने, कुछ नया नहीं था ना उसके बाल कोई सेट थे बने हुए थे।
हम्म।
वो आई, उसको लेके आए होंगे, ज़रूर उसको लेके आए होंगे, गवर्नमेंट है, सिस्टम है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
तो उसने वो रिसीव तो किया, बट मैंने देखा कि वो कुछ हैरत में थी कि ये क्या हो रहा है, और वो लेके चली गई।
ये क्या हो रहा है?
तो ये एक जेन्युइन एक रियल था। और फिर मुझे ये पता नहीं उसके साथ क्या हुआ, पर ज़रूर उसके पीछे फिर ये ऑर्गेनाइजेशन गई होंगी कि थोड़ा इसके नाम से अपने आप को चमका लें।
हम्म। हम्म।
ऐसा होता है हमारे पास, वो भी ढूंढ रहे होते हैं या तो जेन्युइन लोगों को भी मैनिपुलेट करें।
हम्म।
I am talking my experience, क्योंकि मैंने बड़े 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 बातें करने वाले लोगों को, ऑर्गेनाइजेशंस को जब थोड़ी देर के बाद ढलते हुए देखा है तो बड़ा ऐसे देखा है।
hmm. हम्म। हम्म।
आ, नाम बड़े दर्शन छोटे, ऐसे मैंने एक्सपीरियंस किया है।
हम्म।
और यहाँ पे भी ये ढूंढ रहे होते हैं, यहाँ तो जेन्युइन कोई आदमी है, औरत है, कोई काम कर रही है, तो उसको इस तरफ अपने ज़रा से इसके नाम की चमक अपने ब्रांड के साथ, ऑर्गेनाइजेशन के साथ लगा लें ताकि थोड़ा बने, उससे इसको भी कुछ दे देंगे। एक ये इंटेंशन मैंने देखी है बहुत कॉमन, माना जद्दोजहद किसी और की कैश में कराऊं, तकलीफ़ किसी और की, पेन किसी और का फ्यूल में बनाऊं, किसी और के दर्द से दिया अपना जलाऊं।
हम्म। हम्म।
You know, this is how in attitude. और दूसरा ये सरकार, सिस्टम, यूएन, ये जो भी सी चीज़ें और यूएसएड, पता नहीं क्या क्या जो जो डोनर्स के नाम आपके मन में आते हैं, आप सोचिएगा। ये मैंने चंद मशहूर नाम दे लिए हैं, हमारी गवर्नमेंट, हमारे इदारे बड़े बड़े। ये भी देख रहे होते हैं कि इसमें ज़्यादा एक्टिव कौन है,
हम्म।
वो फेवरेट चॉइस होती है हर शोबे के अंदर। उसका काम कितना है, that's that doesn't matter, वो बोल क्या रहा है, ज़्यादा तालियां कौन बजवा रहा है।
हम्म।
हमने देखा फ्लड के अंदर कि एक आदमी अपनी ज़मीनों पे बैठा हुआ है और वो किसी और फ्लड एरिया में नहीं नहीं जाता, वो अपने घर को बचा रहा है बैठ के।
हम्म
पर उसे ये पता है कि मैं इसको कैसे कैश कर रहा हूँ कि मैं पूरी Sindh के फ्लड के लिए खड़ा हुआ हूँ। हालांकि वो बचा अपनी ज़मीन रहा है क्योंकि उसकी गंदम लगी हुई है, उसके चावल लगे हुए हैं।
हम्म।
It's his life
hmm hmm
and it is good to protect it, but उसके पास स्किल है कि इस फोटो को तो सिर्फ गांव तक महदूद क्यों किया जाए, क्योंकि सारे गांव एक जैसे लग रहे हैं पानी में डूबे हुए।
hmm हम्म
तो ये फ़ोटो है I am visiting पूरी Sindh और सारे फ्लड के लिए मैं आवाज़ उठा रहा हूँ।
हम्म
गवर्नमेंट तो मरी हुई है। और फिर लोग भी तालियां बजा रहे थे कि देखो ये तो होता है ना दर्द। वो ये नहीं समझ रहे थे कि ये अपने घर को ही सिर्फ बचा रहा है, आपको नहीं, ये अपने घर को लेके कंसर्न है।
बचा रहा। हम्म
पर ये जानता है कि ये अपने घर का फ़ोटो मैं कैश करा सकता हूँ, ये कह के कि मैं पूरी Sindh के दौरे पे लगा हुआ हूँ, तुम सबके साथ हूँ, सेल कर सकता हूँ।
हम्म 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 उसको सेल कर सकता हूँ।
अब ये politician in power और those not in power, ये हैं वही,
हम्म
they are same. तालियां दोनों को बजवाने आती
हम्म और चाहिए भी है तालियां।
चाहिए भी, और पब्लिक भी तालियां बजाने, पब्लिक भी नहीं चाहती। मुझे लगता है कभी कभी जनता भी नहीं चाहती कि प्रॉब्लम उनको बताई जाए, एंजाइटी हो जाती है उनको।
हम्म वो
वो कहते हैं जैसे करें करें, हम चीख लेंगे टाइम पे बस।
<laughs> वो अक्सर हम सुनते हैं ना, और जब बात आती है आर्ट के ऊपर, मौसीकी पे, फिल्म पे, तो वो जो हमारा इन्वेस्टर है या हमारा जो प्रोड्यूसर है या फाइनेंसर है, तो वो उसकी अक्सर यही डिमांड होती है कि पब्लिक को एंटरटेनमेंट चाहिए, उसको डिप्रेशन नहीं चाहिए, उसको स्ट्रेस नहीं चाहिए, उसको मसाइल ना बताएं आप अपनी कहानी के अंदर, उसको जुगतें सुनाएं, उसको फ़न दें, उसको एंटरटेनमेंट दें, उसको अवेयर मत करें आप।
हाँ। <laughs> हाँ सही कह रहे हो, ये है, ऐसे है, पब्लिक नहीं सुनना चाहती, सच नहीं सुनना चाहती।
हम्म।
गालियाँ देंगे एक दूसरे को, उनको अच्छी लगेंगी, और वो भी ये समझते हैं बड़े अच्छे तरीके से कि किस दिन किस टाइम पे किसको क्या कह के, कभी जिंगोइज़म कभी क्या।
<laughs> तो सैफ, इतनी पॉलिटिकल अवेयरनेस और इतनी सेंसिटाइज है आप इस सारी सिचुएशन को, अपनी इन्वायरमेंट को, कल्चर को, पॉलिटिकल इन्वायरमेंट को लेके, तो ये सारा कनेक्शन किस तरह मतलब बिल्ड हुआ, ये हसासियत किस तरह से जो है वो आई? अनफॉर्चुनेटली मुझे बहुत कम दिखने को मिलती है आर्टिस्ट, जो आज का आर्टिस्ट है उसके अंदर।
अम, मुझे ऐसा आ, समझ आता है कि अगर जनरली हम पॉलिटिकल अवेयरनेस की बात करें इन जनरल, तो Sindh का ख़ित्ता पॉलिटिकली बहुत अवेयर है, पॉलिटिकली बहुत अवेयर है। मिसाल यहाँ पे पॉलिटिक्स भी बड़ी यूनिक रही है। आप मिसाल हम अपने दौर से पहले के सियासतदानों की भी आ, देखते हैं, पॉलिटिकल उनका जो सफ़र है। मिसाल के तौर पे हम जी एम सैयद को पढ़ते हैं तो एक उनका अपना नज़रिया जदोजहद है जो कि Sindh के मास को अपनी जदोजहद लगती है।
स्ट्रगल, नज़रिया, बिल्कुल।
हम उधर ही बशीर कुरैशी देखते हैं जी एम सैयद के के साथ ही, वो Sindh के बहुत बड़े मास को उन्हीं का अपना लगता है।
बिल्कुल। लगता है।
उसी के बिल्कुल अपोजिट हम देखते हैं बेनज़ीर भुट्टो की पॉलिटिक्स, वो भी एक अपना you know ह्यूज स्केल है, कैनवास है बहुत बड़ा।
हाँ, खेल है। रसूल बख्श पलीजो को देखते हैं,
फिर हम रसूल पलीजो साहब को देखते हैं, फिर वो एक अलग ही नज़रिया, एक अलग ही ख्याल है, डिफरेंट, ठीक है।
एक बिल्कुल डिफरेंट एक जो है वो थॉट है वो।
बट इन सब की वो जो मिसाल पलीजो साहब है, साईं जी एम सैयद हैं, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो है, मैंने देखा है कि जो यहाँ का कॉमन जो आदमी है, जो कि हम अपने यूनिवर्सिटी के दिनों से या हम जब बच्चे थे हम अपने एल्डर्स को देखते थे, वो इन सब की रिस्पेक्ट ज़रूर करता था। उनके नज़रिए को वो अपने लिए कोई चैलेंज नहीं समझता था कि मिसाल अगर मैं साईं जी एम सैयद के नज़रिए को अच्छा समझता हूँ, पर it doesn't mean कि मुझे पलीजो साहब के नज़रिए की कोई डिसरिस्पेक्ट करनी है या मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के नज़रिए की या उसकी जदोजहद की कोई you know denial नहीं है,
हम्म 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 एक्सेप्टेंस है।
सेंस ऑफ रिस्पेक्ट तो है।
हम्म
अब अब हालांकि मैं देख रहा हूँ कि चीज़ें इस सोशल मीडिया के दौर में ज़रा सी मुझे लगता है कि डिसरिस्पेक्ट हुई है, और पहले मैंने ऐसा महसूस नहीं किया था, डिसएग्रीमेंट ज़रूर देखी थी।
हम्म नहीं देख।
और उससे क्या होता था कि एक दूसरे की बात सुनने का मौका मिलता था। आप ये एहसास नहीं करते थे कि आप पीपल्स पार्टी के दोस्तों के साथ बैठे हैं या जी एस एन के दोस्तों के साथ हैं या अवामी तहरीक के दोस्तों के साथ हैं या कम्युनिस्ट के साथ हैं या राइट विंग के साथ हैं। एटलीस्ट Sindh को लेके Sindh को लेके उनके ख्याल उसकी बेहतरी के लिए you know बात होती थी उस सर्कल्स के अंदर, उन चीज़ों के अंदर। भले तरीका अलग अलग होता था, पर Sindh को लेके वो हसासियत हुआ करती थी। तो एक दूसरे को सुनने का मौका मिलता था। ये मैं अपनी एज की बात करता हूँ, कर रहा हूँ, या हमारी एज से पहले भी, कि किसी और पार्टी का लीडर आपको अपना दुश्मन नहीं लगता था, क्योंकि आपको ये पता था कि when it comes to Sindh ये बेहतरी चाहेंगे, ये Sindh से पीछे नहीं हटेंगे।
हम्म। हम्म।
आज के दौर में बड़ा अनफॉर्चुनेट ऐसा लगता है, आज का दौर ज़्यादा कंप्रोमाइजिंग लग रहा होता है।
हम्म।
आज की पॉलिटिक्स वैसी नहीं लग रही होती सबकी, वो फिर जी एस Sindh हो, वो अवामी तहरीक हो, वो पीपल्स पार्टी हो, अब कंप्रोमाइज़ दौर नज़र आता है।
हम्म।
हर कोई कंप्रोमाइज़ कर रहा है और हर कोई एक दूसरे को अपना दुश्मन समझता है और एक दूसरे की तजलील करता है।
हम्म। ये बड़ी बदकिस्मती है।
ये मैं चंद पॉलिटिकल पार्टियों की बात कर रहा हूँ, और भी हैं, फंक्शनल लीग है, बहुत सारे।
हम्म। हम्म।
पहले ये विजडम था कि ये जो लीडर्स हैं उनकी लोग रिस्पेक्ट करते थे, उनके नज़रिए की रिस्पेक्ट करते थे, उसको गाली नहीं देते।
स्पेस देते थे, हम्म।
उसका फ़ायदा होता था कि हम सब एक दूसरे को सुन पाते थे।
हम्म।
ये Sindh के अंदर था। सो अब ज़ाहिर है मैं भी उसी सोसाइटी का, माशरे का हिस्सा था,
हम्म। तो वो अवेयरनेस मिलती रही,
अवेयरनेस थी, और हमने धरती को, Sindh को हम माँ कहते हैं, और हमने वो इमोशन, वो सेंटिमेंट भी धरती के लिए किया। और दूसरा ये भी है कि जो जो खिते सप्रेस किए जाते हैं, भले वो उसका सोशल फैब्रिक हो, उसकी आ, उसका जीना हो, उसका आर्ट हो, उसका वजूद हो, जब वो सप्रेस किया जाए तो वहाँ पे वैसे ही पॉलिटिकली अवेयरनेस बढ़ जाती है। लोग अपने राइट्स को लेकर, अपनी चीज़ों को लेकर अवेयर हो जाते हैं। और जो समाज सप्रेस नहीं होते, जो कि प्रिविलेज होते हैं, फिर वो ज़ाहिर है उनके पास इस तरह का डीप रूटेड इंडिजीनस ख्याल, इंडिजीनस पॉलिटिकल अवेयरनेस उस लेवल की नहीं होती। फिर उसमें एक एलिट
थॉट आ जाता,
थॉट डेवलप होता है। तो I think in a way हम कह सकते हैं कि यहाँ की सोसाइटी को क्योंकि सप्रेस किया गया, यहाँ के ख्याल को, यहाँ के नैरेटिव को और यहाँ की कोएग्जिस्टेंस को चैलेंज किया गया हर बार, यहाँ की कम्युनिटीज़ को हमेशा नुकसान हमने देखा है, रियासत की तरफ से या उनके आशीर्वाद के तहत जो मजहबी या सियासी जमातें किया गया है, तो ज़ाहिर है यहाँ पे फिर उस चीज़ को रेजिस्ट करने के लिए, उस उस इन्वेजन को रेजिस्ट करने के लिए एक पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन हुई है और वो हम उसी एज का हिस्सा हैं।
हम्म। हम्म। ऐसा है। अच्छा, जो फिर हम आपकी तख्लीक हम देखते हैं उसके अंदर भी ये पॉलिटिकल इन्वायरमेंटल सेंसिटिविटी, ये अवेयरनेस, ये आपकी मौसीकी में आपके जो ट्रैक्स हैं, आपकी जो शायरी है और जो उस शायरी का चुनाव है और जिन शोरा को आपने गाया है और मतलब आपके काम के अंदर वो काफ़ी ज़्यादा जो है वो झलकती है। तो ये ये तो इंस्पिरेशन मिल गई, लेकिन ये तख्लीकी प्रोसेस क्या है आपका?
आ, मुझे ऐसा लगता है कि हमारे यहाँ पे एक है आ, जैसे ना एक लफ्ज़ है कल्याण,
कल्याण,
कल्याण, कल्याण। आजकल जो मैं अपनी म्यूज़िक में देख रहा होता हूँ, अब कल्याण हमें हमें कहते हैं कि सुकून,
पीस।
कामनेस। तो आजकल आ, मुझे अपनी म्यूज़िक में वो ज़्यादा महसूस होता है। आ, मुझे ऐसा लगता है कि हमने कॉजेज़ को लेके अलग अलग तरीके से अपनी म्यूज़िक में अपना Resistance रिकॉर्ड ज़रूर करा जाए।
हम्म।
जैसे मीना, वो एक बच्चियों की तालीम को कि लड़कियों की तालीम क्यों ज़रूरी है उस पर था, तो उसके अंदर एक पोलाइटनेस थी।
हम्म।
वो जो एक जैसे मुझे एक फील होता है कि how you know a society will be when a woman, when a girl is educated, तो एक हारमोनी होगी।
हम्म।
तो the way it's written और the way it's composed, उसके अंदर मुझे वो लफ्ज़ों की धुन की, उस म्यूज़िकल अरेंजमेंट की एक हारमोनी महसूस होती। जब हम कोल को लेके अवेयरनेस अपनी म्यूज़िक के थ्रू कर रहे थे, तो उसके अंदर हमने, क्योंकि जिस एरिया में वो कोल माइनिंग हो रही थी, we work with that poet, उसी रीजन के पोइट के साथ, तो उसकी जो लैंग्वेज थी आ, वो बहुत ज़रूरी थी कि उस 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 इलाके के मैटर को उसी इंडिजीनियस लेंस से देखना, उस पोइट की बात को मायने देना कि वो पोइट कैसे देखता है।
हम्म।
तो उसकी उसके लफ्ज़ों में मुझे महसूस हुआ कि इनसिक्योरिटी भी है,
हम्म।
फियर भी है, रियासत की तरफ मिसट्रस्ट भी है, और साथ साथ अपने वतन के साथ, अपनी धरती के साथ, अपने दरख्तों के साथ, जानवरों के साथ प्यार है कि वो कहना चाह रहा है कि ये सब हम खो देंगे अगर हमने इनको आने दिया और अगर हम इनके झूठे दिलासों में, झूठे वादों में आ गए। तो the way we composed it, the way we arranged it, and the way we went in the society, in the same town, villages, region, और हमने वहाँ पे गाया, परफॉर्म किया, तो it does have,
That effect and impact.
yeah. So I think I see it um, with very open hands कि uh, पहले आप खुद उन चीज़ों को लेके सेंसिटिव होते हो,
हम्म। हम्म। महसूस करते हो।
हाँ, फिर वो एक क्लैरिटी पैदा करती हैं, फिर वो पोइट्री, फिर वो चीज़ें will begin to make sense.
हम्म।
तो अभी रिसेंटली हमने एक गाना बनाया, अभी वो फाइनल नहीं है, ऐसा ही अनप्लग सा बनाया। वो आकाश अंसारी हैं, बड़े अच्छे पोइट, उनके शायरी। तो वो है असी बस रयासी अधूरा अधूरा, हम बस अधूरे ही रहे,
वाह।
नकी इश्क आतिश फिशा थी उभाम्यो,
हाँ हाँ।
न ही दीप दिल मां अवां जो उझाम्यो। ना तो ये इश्क आतिश फिशा होके फटे लावे की तरह, ना ही हमारे अंदर जो एक छोटा सा दिया जल रहा है, ना ही वो बुझ पाया ये प्यार का, ना वो लावे की तरह फटा, ना दिया बुझा, वो दिए की तरह जलता रहा।
हाय हाय। वाह वाह। फटा ना बुझ पाया। वाह।
तो आ, वो हमसे पहले पोइट्री गाई गई है, बहुत सारे अच्छे आर्टिस्टों ने उसको कंपोज किया।
हम्म।
तो मुझे वो अच्छी लगती थी, वो मुझे लगता था ये आ, ये मेरी मेरे लिए
<laughs>
you know इतनी पर्सनल लगती है।
हाँ,
तो हाँ, हमेशा कि ना तो हम खुश हो के हंसे, ना ही हम उस तरह से रो पाए।
अपनी कैफियत महसूस होती थी उसके अंदर। दो पाए।
अगर हंस खुल के हंसना चाहा तो ज़माने के जो गम थे उसने रोका हमें, यार क्या करे, हंस रहे हो, इधर ये सो गए तुम हंस रहे हो।
वाह।
और जब रोए तो फिर उसी ज़माने ने तंज किया कि यार तुम कमज़ोर हो के रो रहे हो।
हम्म। मतलब वो हर कैफियत अधूरी रह गई, कोई मुकम्मलपन आया ही नहीं उसके अंदर।
हाँ, नहीं मिला, ना खुश हो के हंस पाए, ना उसी तरीके से रो पाए, नहीं मिल पाई।
हम्म। वो तकवीयत मिल ही नहीं पाई। हम्म।
तो मैंने ऐसे ही अभी हमने ऐसे ही मोबाइल पे एक गिटार लेके रिकॉर्ड किया, मैंने उसको भेजा,
हम्म। हम्म।
तो उसने उसके मुंह से ऑडियो उसने मैसेज भेजा तो उसके पहले निकला लफ्ज़ उफ,
हो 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 वाह वाह वाह,
बहुत बड़ा शायर है। तो उसने कहा कि मैं इसको, मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं चाहता था ये गाया जाए, जैसे मैं चाहता था कि ये इसको एक धुन मिले,
वो मिल गई।
मुझे लग रहा है कि मैं इस तरह इसको इस तरह से ही चाहता था। It's such a big
वाह, कॉम्प्लीमेंट।
compliment. तो I think when these thing become personal to you,
आय हाय।
you know, when you think this poetry is for you,
हम्म।
तो फिर आप अपने आप को
उसके सुपुर्द कर देते हैं।
हाँ कैसे रखोगे, अपने आप को कैसे रखोगे?
हम्म।
If you just repeating this word, sensitive enough, aware enough for yourself, तो आप अपने आप को सच एज it is रखोगे।
hmm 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 हम्म
और जब अपने आप को सच एज it is रखोगे, as as much as you can, वो यूनिक है ना, वैसा कोई कोई और नहीं है।
हम्म। है। हम्म हम्म।
तो जो वैसा कोई और नहीं है, वो यूनिक है, तो वो अलग सा लगता है।
लगता है, हाँ।
So when it comes to our music, हम फोक भी गाते हैं, जो दरगाहों पे चीज़ें फ़कीर गाते हैं वो भी गाते हैं क्योंकि हमें अच्छी लगती हैं, पर साथ साथ जो शायरी हम अपनी खुद लिखते हैं या जो हम शायरियाँ किसी और शायर की कंपोज़ करते हैं या रीकम्पोज़ करते हैं, तो आ, करते वही हैं जो हमें अच्छी लगती हैं, that that we like, जहाँ जो हमें रिफ्लेक्ट करें,
वाह वाह। हाँ, या जो आपको टच करती हैं, जो आपको छूती हैं।
हाँ, जो जो कुछ माना बनाए, जो जो लगे कि yes it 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 make sense.
हाँ। hmm
कुछ ऐसे भी सॉन्ग्स हैं मुझे याद है कि शायद आज से दस साल पहले मुझे नहीं समझ आते थे, अच्छे नहीं लगते थे, पर आज जब मैं स्टेज पे जाता हूँ तो मैं कहता हूँ no I like this song.
हम्म हम्म। हाँ, लेकिन देखिए ना, वो समझ नहीं आते थे, तो this is one of the reason कि वो अच्छे नहीं लगते थे।
हाँ।
तो ये तख्लीक, जैसे इस धुन की आप बात कर रहे हैं, वैसे I would love to listen, अगर हम उसको सुन सकते हैं तो।
हाँ। असीं बस रहियासीं, असीं बस रहियासीं, अधूरा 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 अधूरा, असीं बस रहियासीं, न की इश्क आतिश फ़िशा थी उभामियो, न ही दीप दिल माँ हवा जो छामियो, न सूरनि जी शिद्दत खां शोलो बणियासीं, न सूरनि जी शिद्दत खां शोलो बणियासीं, न सिगरेट जो को हुलो थी छणियासीं, न सिगरेट जो को हुलो थी छणियासीं, दुखियासीं जलियासीं, दुखियासीं जलियासीं, अधूरा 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 अधूरा।
वाह वाह वाह, क्या बात है, क्या बात है। आई मैं सिर्फ अभी कोई मौसीकी नहीं है, कोई जो है वो कोई साज़ नहीं है, लेकिन उसका इतनी मुझे इस इस माहौल में इस वक्त बैठे हुए उसकी इतनी फ़ील आ रही है, तो I can imagine कि जब ट्रैक आएगा, कंपोज हो गए, तो उसकी क्या फ़ील होगी, क्या उसकी कैफियत होगी। और वो अक्सर ऐसा होता है कि आपके कुछ ट्रैक्स जो है ना वो मतलब वो वो रहते हैं, मेरे साथ तो रहते हैं और मैं सुनता रहता हूँ मतलब, और अक्सर वो वो दिल ख्वाहिश करता है कि इसको फिर से मैं सुनूँ, इसको मैं फिर से जो है वो रिपीट के ऊपर जो है वो लगाऊँ। वाह वाह, ये भी गिफ्टेड, नहीं नहीं नहीं, ये ये गिफ्टेड स्किल है और I really admire it. तो इस अब मैं जब इसमें देखता हूँ कि जिस तरह अधूरा पे जिस तरह एम्फेसाइज किया है और इसकी जो कंपोजिशन है, इसकी जो तख्लीक है, इसका क्या प्रोसेस क्या था?
एक बड़ी मज़ेदार चीज़ है कि जो जो चीज़ें हम कंपोज़ करते हैं अपनी, वो वो कभी हम इस सेटिंग में बैठते ही नहीं हैं कि let's compose a song.
hmm हम्म
होता अक्सर ऐसे है कि मैं जैसे बैठा हुआ हूँ अभी और मेरा ज़्यादातर वक्त अकेले ही गुजरता है या मैं गाड़ी चला रहा हूँ, तो कोई आ, मैंने कोई पोइट्री पढ़ ली है तो वो मेरे माइंड में चल रही होती है और साथ साथ मुझे लगता है जो मैं इन्फ्लुएंस होता हूँगा, मैं सुनता बहुत हूँ म्यूज़िक, मैं बहुत से रीजन की म्यूज़िक सुनता हूँ, पॉपुलर म्यूज़िक भी सुनता हूँ और जो म्यूज़िक पॉपुलर नहीं है वो भी सुनता हूँ, इंस्ट्रूमेंटल भी सुनता हूँ, तो बहुत कुछ सुनता हूँ।
वाह।
और मैं राग तो नहीं जानता पर मैं राग सुनता हूँ और मैं वो भी सुनता हूँ, संजीदा जो क्लासिकल म्यूज़िक है वो भी सुनता हूँ, ईस्टर्न भी वेस्टर्न। तो मुझे लगता है कि ये बड़ा एक कुछ मन ही मन में कुछ मज़ेदार हो जाता होगा कि जो लिसनिंग है ज़्यादा वो कहीं हेल्प कर जाती होगी। अब मैंने एक पोइट्री पढ़ ली है, मैं उसको आ, याद की हुई है, और तो फिर वो मुझे लगता है कि दिमाग कुछ क्रिएट करता है और फिर कुछ ना कुछ लाइन बन जाती है, एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन बन जाती है, बन जाते हैं। और फिर हम जब बैंड मेंबर्स बैठते हैं, शेयर करते हैं, फिर वो मैच्योर होना शुरू हो जाती है। अभी रिसेंटली मैं आ, गाड़ी में बैठा हुआ था और मेरे दिमाग में कुछ भी नहीं था म्यूज़िक से रिलेटेड, कुछ भी नहीं था। तो मैं गाड़ी में बैठ के जा रहा था, हमें एक गाना रिकॉर्ड करना था। तो अब मैं जैसे गली में उतरा हूँ, स्टूडियो जा रहा हूँ, जैसे मैं गली में उतरा हूँ तो कोई होगा फासला, कोई तीस सेकंड या चालीस सेकंड का फासला होगा, अनइंटेंशनली मैंने एक पोइट्री, मैं नगर पारकर में था तो वहाँ पे पोइट्री पढ़ी, एक शायर है उनकी, हसन दर्स की। तो वो पोइट्री के कुछ लफ्ज़ ऐसे ही आ, दिमाग में बैठ गए थे। तो मैं उस तीस चालीस या पचास सेकंड के अंदर मुझे रिकॉर्ड कुछ और करना है, तो ये ऐसे ही मैं गुनगुनाने लगा उस पोइट्री को, ऐसे ही गुनगुनाने लगा। तो फिर मैंने छत से मोबाइल निकाला, मैंने उसको सेव किया और फिर हमने उस गाने को छोड़ के मैं इस पे हम बैठ गए और फिर वो गाना बन गया। ऐसे भी हुआ है। और कभी कभी ऐसा होता है हम बैठे हैं और कोशिश की है कोई धुन बने और नहीं बनती, नाइन्टी परसेंट तो नहीं बनती।
हाँ, तो ये भी होता है कि जब आप एफर्ट करते हैं ना, क्योंकि मुझे ये लगता है कि ये तख्लीकी प्रोसेस काफ़ी एफर्टलेस होता है और ये हो जाता है।
हाँ,
जिस तरह आपने कहा कि ये बस उस पच्चीस तीस सेकंड का जो फासला था उसके अंदर ये हो गया, कैसे हो गया ये नहीं समझ।
हाँ, यो मुझे लगता है कि हम जान के करेंगे भी क्या, जान के कर, करेंगे भी क्या, है ना। और कभी कभी पोइट्री का भी होता है, जैसे जैसे अभी पर्टिकुलर गाने की मैं बात कर रहा था, उसके कुछ लफ्ज़ भी कुछ कुछ शायरियों के ऐसे होते हैं जो कि आपकी तबीयत से आपको अच्छे लगते हैं। जैसे मुझे ख़याल के अंदर, किसी भी ख़याल के अंदर मुझे फितरत का एलिमेंट और जो हमारे इंसान और फितरत के जो आपस में यू नो वो कनेक्टिंग कुछ डॉट्स हैं, उस उस एलिमेंट में और ख़ास करके फिर लैंग्वेज में जितना देसीपन होता है वो मुझे अच्छा लगता है।